करते हैं। बंगाल में आपको क्या लग रहा है? पिछली बार एक अच्छा प्रदर्शन था, 18 सीटें आई थी 40 में, उसके बाद आप विधानसभा का चुनाव हारे, जीत का माहौल बना हुआ था मगर सिर्फ 77 सीटें ले आए।
पिछली बार अठारह थी।
और इस बार क्या देख रहे हैं आप, आपको क्या लग रहा है?
इतनी बात तो पक्की है कि पहले से अधिक सीटों पर विजय प्राप्त होगी।
कितनी अधिक?
अब कोशिश हमारी यह है कि अट्ठारह का छत्तीस कर लें।
दुगनी?
हाँ, कोशिश तो यही है और विश्वास भी है, प्रयत्न भी है और विश्वास भी है।
जी, ये तो पहले आप, मुझे लगता है नेता हैं जिन्होंने 36 का आंकड़ा दे दिया है, बहुत बड़ा आंकड़ा दिया है।
हम्म हम्म। हाँ, इसे डबल करना ही चाहते हैं।
अमित शाह जी भी पै-, 25 से कह रहे थे ऊपर आएगी।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा होगा, लेकिन मुझे लगता है कि टारगेट हम लोगों का तो थर्टी सिक्स का है।
वहां पे आपको क्यों लगता है कि इतनी बड़ी जीत का मतलब, इत-, इतनी जीत का मतलब लोगों में, लोगों में आक्रोश, किस बात का आक्रोश है, किस बात से गुस्सा है लोग?
वेस्ट बंगाल में, वेस्ट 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 बंग, वेस्ट बंगाल में सरकार नाम की कोई चीज शेष नहीं बची है।
आप किसको देखते हो?
माने ये बात, ये मतलब ये कि अस्थायी सरकार, पहले कम्युनिस्ट पार्टी की भी सरकार वहाँ थी, वर्षों तक स्टेबल गवर्नमेंट, अस्थायी सरकार वहाँ पर थी।
जी। जी।
फिर भी जिस तेजी के साथ पश्चिमी बंगाल का विकास होना चाहिए था, वहाँ की बेरोजगारी का संकट, अन्य बहुत सारी समस्याएं, वहाँ के विकास का संकट, इस पर जो विजय प्राप्त करनी चाहिए थी वो सरकारें अस्थायी होने के बावजूद भी नहीं कर पाई। लोग इस सच्चाई को अब समझने लगे हैं कि सचमुच विकास यदि कोई राजनीतिक पार्टी कर सकती है तो भारतीय जनता पार्टी, कोई अलायंस यदि कर सकता है तो एनडीए कर सकता है। लोगों का यह विश्वास है और आज के प्रधानमंत्री मोदी जी ही कर सकते हैं, यह लोगों का विश्वास है।
क्या संदेश खाली भी बड़ा फैक्टर है इसमें?
संदेश खाली है बड़ा फैक्टर, लोग आहत हैं और मैं समझता हूँ संदेश खाली जैसी जिस प्रकार की दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटित हो रही थी और बिल्कुल चुप्पी साधे हुए वहां की राज्य सरकार बैठी थी, और आपने देखा होगा कोर्ट ने भी लताड़ा है राज्य सरकार को।
जी। जी राजनाथ जी, आपने हमारे बहुत सालों, सारे सवालों का जवाब दिया। एक आध मैं पर्सनल सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ। मैं अक्सर आपसे मिलता हूँ, आपसे बात भी होती है। आपको क्या लगता है कि डेस्टिनी का कितना बड़ा रोल होता है, अ, किसी की भी ज़िंदगी में, किसी की भी लाइफ में? क्या आप उस पर विश्वास करते हैं? आप तो फिजिक्स के स्टूडेंट रहे हैं।
मैं तो, मैं तो विश्वास करता हूँ, मैं फिजिक्स का स्टूडेंट भले ही रहा हूँ, लेकिन मैं विश्वास करता हूँ डेस्टिनी का भी एक महत्व होता है, लेकिन व्यक्ति को प्रयत्न करते रहना चाहिए और कभी असफलता यदि मिल जाती है तो उसको लेकर बेचैन नहीं होना चाहिए, व्याकुल नहीं होना चाहिए, प्रयत्न बराबर करते रहना चाहिए।
आपका राजनीतिक सफ़र बहुत लंबा, अ, जिसमें आपने बहुत सारे आपके अचीवमेंट्स भी हैं। आने वाले 5 सालों में rajnath singh क्या करना चाहेंगे?
तो ये मुझे नहीं मालूम है,
पर आप कुछ अपने आप तो करना, आप आपकी अपनी पर्सनल इच्छा क्या है कि आप किस, अपने को आप किस रोल में देखना चाहेंगे?
मैंने हमारी कोई पर्सनल इच्छा नहीं है, बहुत किया है पार्टी और हमारे प्रधानमंत्री जो भी भूमिका निर्धारित करेंगे वो करेंगे।
राजनाथ जी, आपने हमसे बात करी, बहुत अच्छा लगा। आज आपकी तबीयत भी थोड़ी नासाज थी, आपसे मुलाकात हुई, उसके बावजूद आपने हमको इतना लंबे समय इंटरव्यू दिया और हमारे सारे प्रश्नों का जवाब दिया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपको इलेक्शंस के लिए बहुत शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद।